अरे, वो देखो इस पपी को, कितने जोर-जोर से रो रहा है वो बीमार भी लग रहा है, बेचारा लावरिस होगा, उसका कोई नहीं है चलो, इसे डॉक्टर जटका के पास ले चलते हैं, इसका इलाज करवाते हैं हलो पपी, आओ, आओ, तुम्हे डॉक्टर जटका के पास ले चलते हैं और ये डरो मत पेटा, हम तुम्हे डॉक्टर के पास ले जाएंगे प्राओर अजया को वह झी पर राग्र। रुचा पपी, रुचा पपी, रुचा पपी, वो देखो, दो आदमी उस छोटे से पपी को कैसे तंद कर रहे हैं, चलो, उन्हें सबक सिखाते हैं अब क्या चाहिए तुम्हें, हम तो तुम्हारा भला कर रहे थे, तुम्हारी बीमारी का इलाज कराना चाहते थे, और तुमने हमेही कटवा दिया, हाँ सौरी अंकल, लो, अब सौरी बोल रहा है, मैंने इसकी भाशा कैसे समझ ली, अरे हाँ, मुझे भी ऐसा लगा कि ये हमें सौरी बोल रहा है आप मेरी बाशा समझ सकते हैं, और बात भी कर सकते हैं, सौरी में गवरा के भाग गया था अच्छू, अच्छी, अच्छी अरे पहले रो लो या छीग लो, दोनों काम एक साथ मत करो लेकिन तुम रो क्यों रहे हो मेरा नाम रोकी है, मेरे मालिक दुबले पहलवान ने मुझे गर से निकाल दिया है क्योंकि मैं हमेशा बिमार रहता हूँ और वो कहते हैं, कि मेरी बिमारी मेरे दो भाईयों को भी लग सकती है तौमी और मोटी मेरे भाई है ओ, ये तो बहुत ही गलत बात है देखो, मेरा नाम है मोटू और ये हाँ मेरा दोस्त पतलू चलो, पहले तुम्हारी बिमारी का इलाज दॉक्टर जहक्का से करवाते हैं फिर तुम्हारे मालिक के पास चलेंगे, ओके? वह देखो, उन्होंने उस बच्चे को पकड ही लिया अब नहीं छोड़ूंगा उन्हें भागो! अरे, तुम लोग क्यू हमारे पीछे पड़े हुए हो? अरे, उन्हें कैमिकल्स के जार गिर गए है, और कभी भी प्लास्ट हो सकता है, तूर भागो, तूर ओए मुटू पतलू, आप दोनों अंदर जाओ, मैं निरोगता हूँ थैंक्यू, थैंक्यू, अरे, उन्हें कैसे भी रोक दो, जब वो चले जाए, तो हमें बताना, हम बहर आ जाएगे तुरे की, मुटू पतलू तो अंदर चले गए, मुटू बहर आओ, मुटू बहर आओ रुक जाओ, मुटू पत्तू मेरे दोस है, उन्हें काटा तो देख लेला सौरी, सौरी कुमफू मास्टर, गलती हो गई, वी आर प्रॉड ओफ यू, एक डॉगी को तुम्हारे जैसा ही होना चाहिए, वो अपने मालिक और दोस्तों की रक्षा करता है, अब हमें छोड़ दो, प्लीज ठीके, ओके, ओके, अब आप दोरो जा सकते हो मोटु पतलु तुम ठीक तो हो न, कौन है कौन है जिसने मोटु पतलु का यह हाल किया है मोटु पतलु मेरे यार, मेरे बाई, तुम लोग ठीक तो हो न, है उड़ी पामा, दोनों का बहुत बुरा हाल है इन दोनों ने मेरे मोटु पत्लों का ये हाल किया है, मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगा मोटु पत्ल बाचाओ, ये लोटी मुहुँ खादर ना है क्योंकि उपको छोड़ दो, वो हमारे दोस्त है सौरी सौरी, मुझे लगा ये हमारे दुश्मन है पड़े भाया, ये पप्पी रौकी बहुत ही बीमार है हम इसका इलाज कराने आये थे और खुदी जखमी हो गए कितना प्यारा डौगी है यार, चलो, मैं तुम सब का इलाज करता हूँ तुम सब जल्दे हे ठीक हो जाओगे यार, है वो देखो, वो रहा मेरा घर पपी ओ रौकी, तुम कहां चले गए थे, हमने तुम को बहुत मिस किया तुम्हारे बिना एक पर भी अच्छा नहीं लगा मैं इन दोनों की वाज़े से वापस आप आया हूँ ये है मोटू पतलू, मेरे दोस्त और मोटू पतलू, ये है मेरे भाई, टॉमी और मोती हाई दोस्तो तुम्हारा मालिक कहा है, दूबले पहलवान मैं अभी उसे ठीक करता हूँ वो देखो, वो रहे दूबले पहलवान ओ, मैं अभी उसे ऐसा साबक सिखाऊँगा कि वो जिन्दे की भर्याद रखेगा अजे भाईया, तुम फिर आ गए चलो भागो, वरना तुम ले पहलवान तुमको उपर वाले के पाद भेज देंगे हाँ अरे, ऐसे कैसे भेज देगा अब ये अकेला नहीं है, इसके साथ हम है बच्चे पर अपनी टाकत का जोर ना दिखाए और ये पहलवानी करनी है, तो मेरे साथ कुष्टी दढ़े अगर मैं जीता, तो उसे रौकी को अपने पास रखना होगा और अगर मैं हरा, तो रौकी उसके साथ नहीं बलकि मेरे साथ होगा मंजूर है, दुगले पहलवान ने हमेशा हर चैलेंज को सविकार किया है कल सुबे नौ बजे मोटू मेरे क्याल से कुष्टी का ख्याल छोड़ दो मेरे मालिक बहुत खतरनाक है अरे मैं और भी खतरनाक हूँ, तो मेरी चिंता मत करो ओके, दोनों पहलवान थ्यान से सुनो, कोई भी चिटिक नहीं करेगा अरे रुप जाओ सर जी, पहले दुबले पहलवान को तो आ जाने दो क्या, क्या तुम दुबले पहलवान नहीं हो, तो फिर दुबले पहलवान है कौन मैं हूँ, मैं हूँ दुबले पहलवान. मोटू चलो घर भाग चलती है, रोकी को हम अपने साथ रखेंगे. नहीं बतलो, आज सही और गलत की नडाई है, मैं भागूँगा नहीं, रोकी को उसका हग दिला के रहूँगा. हाँ. तो तुमने मुझे चैलेंज किया है, लेट्स फाइट. देखो दुबले भाईया, एक तो दुबले नाम रखके तुम लोगों को बुधु मिनाते हो, और लोग सोचते हैं कि तुम दुबले होगे, और तुमें फाइट के लिए चैलेंज कर देते हैं. दूसरा, रौकी को उसके भाईयों से अलग कर देते हूँ. सिर्फ किसलिए कि वो बिमार रहता है? हाहा. बाते बंद करो और फाइट शुरू करो. ओके, फाइट. आज मेरे और मोटू के पीछ कोई नहीं आएगा. यह माँ पाइट माई नहीं मोटू कर रहा है. पाइट मेरे आएट शुरू कर रहा है. आज मैं तुम्हें हमेशा के लिए उपर भेज़ दूगा मों तु येलो समोसे खाओ और शुरू हो जाओ नहीं बतलो आज मैं समोसे नहीं खाओँगा आज सही और गलत की लड़ाई है और मैं सही तरीके सही लड़ूगा किया टीं तही दिवा माँ लो लो आ वो कि अडर्त वो ये वै अ माँ अ आ मोटू तुम बहुत बहादुर हो तुमने ठीक कहा था ये सही और गलत की लडाई है और जीत हमेशा सही की होती है मैं रॉकी को उसके भाईयों से कभी अलग नहीं करूंगा थांक्यू दूबले पहलवान थांक्यू थांक्यू मोटू पतलू तुम जैसे दोज सब को मिलना चाहिए